हे एवरीवन, आज हम आलू और पालक की एकदम मज़ेदार सब्ज़ी बनाएंगे। इतनी टेस्टी ये सब्ज़ी बनेगी ना कि कोई पालक नहीं खाता ना वो भी एकदम मज़े से खाएगा। एकदम सिंपल तरीके से ये सब्ज़ी बनती है, लेकिन खाने में इतनी ही टेस्टी होती है। तो सब्ज़ी बनाने के लिए ना मैंने यहाँ पे 250 ग्राम पालक लिया है। पालक को पहले अच्छे से हमें साफ़ कर लेना है। इसके बाद हमें इसे एकदम बारीक चॉप कर लेना है। अब 250 ग्राम पालक के साथ मैंने यहाँ पे एक बड़ी साइज़ का आलू लिया है और इसे ना बड़े-बड़े क्यूब्स में कट कर लिया था। अब सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई ली है। इसके अंदर हम 3 से 4 टेबलस्पून ऑयल गरम करेंगे। ऑयल ना हमें थोड़ा सा ज़्यादा ही ऐड करना है, तभी ये सब्जी एकदम टेस्टी बनेगी। आप चाहो तो कम ऑयल में भी बना सकते हो। ऑयल गर्म हो गया है तो इसमें हम 1 टीस्पून ज़ीरा ऐड करेंगे, एक सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे और 1/4 टीस्पून हींग ऐड करेंगे। अब मैंने ना यहाँ पे 10 से 15 कली लहसुन को एकदम छोटा-छोटा कट कर लिया है, तो वो इसमें ऐड करेंगे। लहसुन को ना आप चॉप करके ही ऐड करना, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। साथ में ही हम एक बड़ी साइज़ का कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे और प्याज को हल्का सा ट्रांसपेरेंट होने तक भून लेना है। अब मैं इसके अंदर 1 टेबलस्पून अदरक और हरी मिर्च की पेस्ट ऐड कर रही हूँ। पेस्ट मिलाकर 1 मिनट के लिए इसे सौते कर लेंगे। अब देखिए प्याज हल्का सा ट्रांसपेरेंट हो गया है, तो अब ना इसके अंदर हम कटे हुए आलू डालेंगे। आलू ये अभी मैंने कच्चे ही लिए हैं। साथ में ही टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक भी मिला लेंगे और अच्छे से आलू को हमें मिक्स कर लेना है। तो आलू को मिक्स करके हमें प्याज और आलू को ना साथ में ही पकाना है और हमें ना इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करना है। थोड़ी देर के बाद हमें आलू को चेक कर लेना है। आलू अभी भी कच्चे हैं लेकिन प्याज ना हल्के से पक चुके हैं। तो अब इस टाइम पे ना हम बाकी के मसाले भी ऐड करेंगे। तो आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, 2 टीस्पून धनिया जीरा पाउडर ऐड करेंगे और आधा टीस्पून गरम मसाला ऐड करेंगे और अच्छे से मसालों को हमें मिक्स कर लेना है। आलू ना हमारे अभी भी कच्चे हैं, हमें इसे और पकाना है। अब साथ में ही हम एक कटा हुआ टमाटर भी ऐड कर लेंगे और हल्का सा इसे मिक्स कर लेना है। अब इसके साथ ना हम थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया ऐड कर लेंगे ताकि सब्जी का कलर और टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। अब बिना पानी मिलाए इसे ना हमें थोड़ी देर के लिए पकने देना है। तो अच्छे से मिक्स करके ढककर हमें इसे स्लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाना है और बीच-बीच में हमें आलू को चलाते भी रहना है। 3 से 4 मिनट पकाने के बाद आलू ना आधे पक चुके हैं, लेकिन आधे अभी भी और पकाने हैं। तो इस टाइम पे ना हम कटा हुआ पालक ऐड करेंगे। पालक ऐड करने के बाद हमें आलू और पालक को अच्छे से पका लेना है। पालक को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, लेकिन आलू को थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो पालक में जो नेचुरल वाटर होगा ना, उससे ही आलू हमारे पक जाएंगे। लेकिन अगर आपको पानी कम लग रहा है सब्जी में तो आप ऊपर से थोड़ा सा पानी डाल के पका सकते हो। अब देखिए सब्जी को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है, तो इसे ना ढककर हम पकने देंगे। थोड़ी देर के बाद हम सब्जी को चेक कर लेंगे। अभी भी मुझे आलू कच्चे लग रहे हैं तो 2 मिनट और हम पका लेंगे। बीच बीच में सब्जी को आप चलाते रहना।
और ये देखिए हमारी एकदम परफेक्ट आलू और पालक की सब्ज़ी बनके रेडी हो गई है। ये सब्ज़ी आप थोड़ी सी स्पाइसी बनाओगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगेगी। गर्मा गर्म आलू और पालक की सब्ज़ी को आप रोटी या पराठे के साथ सर्व कर सकते हो। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो कमेंट में यमी टाइप ज़रूर कर देना। मैं आज सब्ज़ी के साथ खाने के लिए गर्मा गर्म फुलके बना रही हूँ। आप भी मेरी इस रेसिपी से एक बार ये सब्ज़ी बना के ट्राई ज़रूर करना, बहुत ही टेस्टी लगती है। बच्चों को भी आप खिलाओगे ना ये सब्ज़ी तो खुशी खुशी खा लेंगे और उनको पता भी नहीं चलेगा कि ये पालक की सब्ज़ी खा रहे हैं। आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, मुझे बहुत अच्छा लगता है सबकी कमेंट्स पढ़ना। गर्मा गर्म फुल्का रोटी के ऊपर घी लगा के ये सब्ज़ी के साथ खाने का मज़ा ही अलग है। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें। ऐसे ही मज़ेदार रेसिपीज़ देखने के लिए मुझे Facebook पे फॉलो और यूट्यूब पे सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे बहुत सारी नई नई रेसिपीज़ डाली हुई है तो आप वहाँ जाके चेक कर सकते हो। बस आपको यूट्यूब पे जाके Rinkal's kitchen सर्च करना है। तो दोस्तों, कल मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.